हेलो प्रेंच राधे राधे आज हम देखे ये बहुत ही प्यारा सा कैप बनाना बताएंगे जो की तीन और चार नंबर लड़ो गोपाल जी के आराम से आ जाएगा इसको मैंने तीन रंगों से बनाया है येलो, वाइड और ग्रीन इन तीनों कलर का यूज किया है चलिए इसे बनाकर दिखाते हैं कैप बनाने के लिए इसको मैजिक रिंग बनाएंगे मैजिक रिंग बनाके एक चैन बनाएंगे फिर इसमें रिंग के अंदर से सिंगल प्रोशिय बनाएंगे इसमें आड़ बाल सिंगल वल्श्यै बनाएंगे 1-1 गर इन सिंगल प्रमॉसी बनाएंगे आट को यो बनाने बास में कर देखेंगे तरह है अब डिश्टीज उन चान अनीए वन 2 नेक्स चाइन में जा बबक बोच्य बनाएंगे यह निकाले एक साथ तीनों फंदे निकाल देंगे इसे हाफ डबल क्रोशिय कहेंगे सेम इसी जगह में एक बार और हाफ डबल क्रोशिय बनाएंगे एक से तीन हो गए अब यह तीन से एक साथ तीनों निकाल देंगे फंदे बने कर देंगे तो यह हाफ डबल क्रोशिय हो गय इसमें दो दो बार हर एक चैन में बनाएंगे तो 16 हाफ डबल क्रोसिया हो जाएंगी चलिए बनाती हूं फिर आगे मैं दिखाऊंगी यह देखे सब चैनों में दो दो बार बना लिया अब इसमें यह तू की चैन में स्लिप इस्टिस से जोइंड कर देंगे इस तरह है फिर दो चैन बनाएंगे अब इसमें नेक्स वाली में हाफ डबल क्रोसिया बनाएंगे फिर नेक्स चैन में हाफ डबल क्रोसिया बनाएंगे अब जितनी भी चैने हैं सबों में एक एक बार half double crochet बनाइंगे किसी में अब दो बार नहीं बनाना है सबों चैनों में एक एक बार बनाते हुए इस round को complete करते हैं दीखिए ये third round complete हो गया इसमें three की chain में two की chain में slip stitch से join कर देंगे अब इसमें color change कर देंगे इसमें white color लगाएंगे देखिये इसमेン white रंग का उन लगाने के बाद में इसमें 2 chain बनाएंगे फिर next वाली chain में half double crochet बनाएंगे फिर इसके next में half double crochet बनाएंगे सभी चैनों में एक एक बार half double crochet बनाते हुए एक round और complete करेंगे इसके बाद में एक round और बनाएंगे, दो round half double crochet से, white color से बनाएंगे, हर एक chain में एक एक बार बनाते हुए, इसको complete करते हैं, इसमें तीन row white से कर लिया है, तीन row yellow किये, ये single crochet किये, फिर half double crochet किये, फिर एक row half double crochet किये, फिर white से half double crochet की एक रो है फिर एक रो और है फिर एक रो ये है तीन रो white से बना लिए अब इसमें green से बनाएंगे green color की उन लगाते हैं फिर बनाएंगे देखिए white के round के अंत में आगा है इसमें slip stitch से joint कर देगे इस तरह है अब इसमें धागा change करेंगे green हुन से लगाके इसमें 3 की chain बनाएंगे एक दो तीन तीन हैएं बनाने के बाद के बाद में इसमें double crochet का एक डवालोसे हो गई फिर तीन चैन और बनाएंगे एक दो तीन- इस पे एीक दो तेन तीसरी वाली में इसमें प्र कोट बनाएंगे इस तरह ऐं फिर लूप लेंगे रिण नेक सवाली चैन में एक डवाली पोसे ही अलएगährt कर इस में तीन चैन बनाएंगे love कि दो पी तीन चैन बनाने के बाद में इसमें पिकॉड बना लेंगे फिर इसमें लूप लेंगे इसी सम्झ जगह में एक बार और डबल क्रोशिय बनाएंगे फिर इसी में तीन चैन बनाएंगे एक दो तीन फिर यह दो लूप उठा के इसमें पिकॉड वाला डिजैन बनाएंगे इस तरह फिर लूप फिर नेक्स चैन में डवल क्रोज यह बनाएंगे इसमें तीन चैन बनाएंगे तीन चैन बनाने के बाद में पिकॉड बनाएंगे फिर सेम इसी जगह में करेंगे हर चैन में दो दो बार डवल क्रोज यह बनाते हुए इस राउंड को कंप्लीट करेंगे दो डवल कर तैयार हो गया है